हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बता बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने Nokia G42 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन का storage आप कैसे बढ़ा सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने मोबाइल फ़ोन का storage ना आप दो तरीकों से आप बढ़ा सकते हैं। पहला तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी मेमोरी कार्ड का यूज़ कर सकते हैं जिससे आपके फ़ोन का storage बढ़ जाएगा। और दूसरा तरीका ये होता है कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से अगर फालतू का डेटा हटा देंगे तो इससे आपके फ़ोन का storage ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। तो आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप जो है दूसरे तरीके के जरिए आप जो अपने फ़ोन का storage बढ़ा सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको करना यह है कि आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर जितने भी ऐप्स हैं ना, इन सभी ऐप्स को आपको रीसेट करना है, यानी कि इनका डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए, आप ना किसी भी ऐप को अगर उंगली से दबा के रखेंगे, एक छोटा सा पेज ओपन होगा। इस पेज में आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलेगा या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन बना हुआ है इसे आपको टैप करना है। आपका ये वाला पेज ओपन होगा, इसमें आपको नीचे की साइड ये storage एंड कैच पे टैप करना है। तो आपको अगले पेज में दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर storage का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद आपको इसे क्लियर storage पे टैप करना है। तो आपका डिलीट ऐप डेटा का पेज आएगा, इसमें आपको ओके का बटन टैप कर देना है, ठीक है। आपका नीचे की साइड ये यूजर डेटा और ये कैच, ये दोनों डेटा आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको मोबाइल फोन के सभी ऐप्स को रीसेट कर देना है, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपके देखिए मोबाइल फ़ोन के अंदर ना काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होंगे जो कि फालतू के होंगे, जिन्हें आप बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करते होंगे, ठीक है। तो जितने भी ऐप्स आप जिन जिन ऐप्स को आप इस्तेमाल नहीं करते हैं उन ऐप्स को अपने फ़ोन से हटा देना है, यानी कि अनइंस्टॉल कर देना है। देखिए अगर हम जब भी कभी अपने फ़ोन में किसी भी ऐप को इंस्टॉल करते हैं ना, तो वो हमारे फ़ोन का storage कवर करता है, क्योंकि वो एमबी में होता है किसी ना किसी, ठीक है। तो अगर आप फालतू के ऐप्स हटा देंगे तो इससे आपके फ़ोन का storage भी बढ़ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि देखिए आपके जो है ना मोबाइल फ़ोन के अंदर काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होंगे जिनके अंदर बैकअप की सेटिंग आपको मिल जाएगी। तो जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप की सेटिंग मिलती है उन ऐप्स के अंदर से आपको बैकअप की सेटिंग को बंद कर देना है। कैसे? देखिए एग्जाम्पल के मैं आपको समझाता हूँ। एक ऐप को मैंने ओपन किया फ़ोन की गैलरी को, इसके अंदर देखिए सबसे ऊपर ये प्रोफाइल पिक्चर होती है, ठीक है, इसे आपको टैप करना है। तो यहाँ पर एक पेज ओपन होगा, इसमें आप ये देख सकते हैं बैकअप की सेटिंग। तो ये बैकअप की सेटिंग अगर आपकी चालू रहती है तो इसे आपको बंद कर देना है, ठीक है। तो जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप की सेटिंग मिलती है उन ऐप्स के अंदर से आपको बैकअप की सेटिंग को बंद कर देना है, ठीक है। अब ये तो हो गई आपके ऐप्स की बैकअप की सेटिंग की बात। अब आपको ना अपने मोबाइल फ़ोन की बैकअप सेटिंग बंद करनी है। कैसे? देखिए आप जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करेंगे ना, इसके अंदर आपको जो है सबसे नीचे की साइड ये सिस्टम का ऑप्शन आपको टैप करना है, ठीक है। आपको जो है सिस्टम के अंदर ये ऑप्शन मिलेगा बैकअप का। ये बैकअप की सेटिंग अगर आपकी चालू रहती है तो इसे भी आपको बंद कर देना है। देखिए दोस्तों, मैं बैकअप की सेटिंग ऐप्स की और मोबाइल फ़ोन की बैकअप सेटिंग इसलिए बंद करवा रहा हूँ क्योंकि अगर बैकअप की सेटिंग अगर हमारी चालू रहती है ना तो इससे हमारे फ़ोन का storage बार बार भर जाता है, ठीक है। तो अगर आप बैकअप की सेटिंग को बंद कर देंगे तो इससे आपके फ़ोन का storage भी बढ़ जाएगा, ठीक है। अब दोस्तों सबसे आखिरी प्रोसेस आपको करना यह है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन के मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन करना है। फ़ोन की गैलरी के अंदर आपकी जितनी भी फालतू की फोटो वीडियोस आपने रख रखी हैं उन्हें आपको परमानेंट डिलीट कर देना है, जिससे आपके फ़ोन का storage भी बढ़ जाएगा, ठीक है। अब आपको आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए आपको अपने फ़ोन को रीसेट तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज में आपको सबसे नीचे की साइड ये सिस्टम पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में erase all data factory reset पे टैप करना है। आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन का storage भी बढ़ जाएगा। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी काम का डेटा है सिर्फ ज़रूरी डेटा ही आपको किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में ट्रांसफ़र कर देना है या उसका बैकअप ले लेना है, ठीक है। और फालतू का डेटा आपको ऐसे छोड़ देना है फ़ोन में और रीसेट करने से डिलीट हो जाएगा। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस आपको बताए हैं सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन का जो storage होगा वो बढ़ जाएगा।